पेशाओ तुम्हें विश्राम क्या वश्रक्त है कहा जा रहे हो तो उनके पास जा रहा हूं जिन्होंने मुझे बचाया और एक बात सुन लीजे पिताजी आपने जो भी बीतीरात मा से कहा वो सब सुन ली आपने क्या कहा आपने उनसे कि अगर वो द्वार का माई गई आप उनको घर से निकाल देंगे उनका परित्याक कर देंगे आपकी जानकारी के लिए बता दूँ पिताजी कि अगर आज मैं इस घर में हूँ तो सिर्फ अपनी मा की वज़े से हूँ वरना मैं कप का छोड़कर चला गया होता और एक बात और अगर आप आज मा को घर से बाहर निकाल देते हैं तो वो अकेली नहीं जाएंगी उनके साथ मैं भी जाओंगा फिर क्या बचेगा सब कुछ तो खो देंगे आप पढ़ गई तेरे कलेजे में ठंडक मेरे बेटे को मेरे विरुद करके मेरी अवशदी के कारण केशव फीख हुआ मेरे लाख मना करने पर भी तुने उस पहरागी को अनाजकाई दाना दिया अब मेरा बेटा ये मानने लगा है कि उस पकीर के कारण वो ठीक हो गया कैसी पतनी हो तुम कि यह चला रहा हो सरकार शेडी में लोगों का हुजुम उमड़ पड़ा है हां सरकार पता नहीं लोग कहां कहां से आ रहे हैं सबी लोग शेडी में दाकिल होना चाहते हैं हमें तो समझ में नहीं आ रहा है कि क्या हो रहा है सरकार कुछ चलकर देखिए ना हां सरकार कि यह चला रहा है मेरे साथ कि यह चला रहा है कि यह चला रहा है कि यह चला रहा है मेरे कि यह चला रहा है हुआ है झाल झाल साई आप हम सब को यहां क्यों लेकर आए हैं हम आपका शुक्रियादा कैसे करें साई ये भी हम नहीं जानते हैं आपने हम सब की जान बचाई है सब हो गया जीजे सब आपके निर्देशान उसलार हम खिचड़ी बना कर ले आए आपने से बहुतों ने कई दिनों से कुछ नहीं खाया होगा पहले कुछ खा लें बातें बात में होती रहेंगी कर दोड़ी जान बात बहुतों ने कर दो दो आपके लेगा खाया है जान वाल दोड़ी शुरू कीजिए तेरा अलसु न जाए्य मन में आशाक जीपक भुच्टो ने ना पाए सुबहां फिर से आएगे रात समझाये ऑभियों आईयों आईयों साःयः वो शुप्रिया साई धन्यवाद साई हम धन्य हैं साई जो हमारे जीवन में आप है आप, आप हमरे लिए भगवान हैं साई साई की जय हो साई की जय हो साई की जय हो साइं की जय हो क्या चिला रहे हैं ये लोग साइं की जय हो सुरकार मैंने वो लोग बोल रहे है अब तो बता दीजे साइं अपने साथ घरों से एक-एक दाना गेहूं का मांगा जबकि मैं तो आपको पूरी गेहूं की बोरी देना चाहता था बैठिया आप लोग गेहूं के साथ दाने मनुष्य के साथ दोशों के प्रतीक हैं लालसा पेटूबन लालच इरश्या एहंकार आलस्य और क्रोध और ये वो दोश हैं जो मनुष्य में अंजाने में ही पैदा हो जाते हैं और अगर हम इनके प्रती सतर्क ना रहें तो ये हमें हमारे अपनों से ही दूर कर देते हैं ये समाज की एकता और एक जुटता में बादक है जिस समाज में एकता नहीं एक जुटता नहीं वहां असुरक्षा है और जिस समाज में असुरक्षा है वो समाज उन्नती कैसे कर सकता है क्या जिस समाज में लोग केवल अपने बारे में सोचते हैं खुश से आगे बढ़कर दूसरों की मदद नहीं करते क्या वो समाज कहलाने यो क्या है यहू के साथ दानों का उदाहरण मैंने इसलिए दिया ताकि सभी को याद रहे और सभी अपने इन दोशों के प्रति जाक रुख रहे जैसे जैसे समय अपनी कति से आगे बढ़ेगा समाज में भी परिवर्तना आएगा कभी अच्छे के लिए तो कभी बुरा समय लेकर समय हमारे सामने हमेशा विकल्पों को रखता रहेगा पर चुनाव हमें करना होगा निरने हमें लेना होगा हमारे सामने ऐसी परिस्थितिया आती रही है और आती रहेंगी जहां हमें विकल्पों का चैन करना होगा कई बार निरने लेना बहुत कठिन होता है और ऐसे ही समय में ये दोश हमें मोहा आकर्शक रोमाचित कर देने वाले दिकल्प दिखा कर हमारी राह को भटकाने का प्रयास कर दे है और भविश्य में भी ऐसा होदा ही रहेगा पर अगर ऐसे समय में निरने लेते समय हम खुद को इन साथ दोशों से मुक्त रखें तो हम कभी भी गलत निरने नहीं लेंगे यही मेरा प्रयास था और यही मेरा उप्देश है सुबे के तुल्ल में इसके हालत और बिगड़ती जा रही है हमें किसी की मदद लेनी चाहिए कौन मदद करेगा इसके साइं यह साइं का ही चमतकार है तब ही तो यह बंदरवाजे और खिर्किया अपने आप खुल गए और यह हवा में आटे की मैक तुझे यकीन है यह जरूर साइं की ही कोई लीला है क्या हुआ सरकार उस फकीर की बाते सुनकर आप इस फकार चुप क्यों हैं कहीं ऐसा तो नहीं कि आप उस फकीर की बातों से सहमत हैं कभी नहीं बिलकल नहीं यह मुर्गा वले इसके बहकावे में आ सकते हैं लेकिन मैं कभी नहीं आ सकता इसके जासे में इसके काले जादू के चक्कर में कभी नहीं आऊंगा मैं यह पैरागी जिसे जिसे एहनकार कहता है दरसल वो मेरा स्वाभी मान है और हां मेरा स्वाभी मान मेरी योग के तासे है हूँ मैं इन गाव वालों से अधिक योग गिर आज ये गाव वाले समझ रहे हैं कि इन्होंने मुझे हरा दिया लेकिन ये इनकी गलत फैमी है फूल है मैं लाद कराओंगा इनका सुक चैन चीनने और ये कुड़करनी सरकार की प्रति क्या है प्रति क्या प्रति क्यों हम प्रंड लेते हैं साइं हम एक जूट रहेंगे और हर मुसीबतों का मिलकर सामना करेंगे राम जी भलक साइं साइं आपने हमारे लिए जो किया है उतना किसी ने भी नहीं किया जब प्रशासन, अधिकारियों, सरकार ने यहां तक की डॉक्टरों ने भी हमारी मदद करने से इंकार कर दिया था ऐसे समय में आपने हमारी मदद की आपने एक पिता की तरह हम सब लगों की रक्षा की साइं आसे एवल माता पिता ही किसी के लिए इतना कर सकते हैं जितना आपने हमारे लिए किया है आप हम सब के लिए पिता समान है साइं पिता समान है साइं हमें तो यकीन हो गया था कि उस शिवर से हम कभी जिन्दा नहीं लो देंगे लेकिन आपने आपने हम सब की जान पर जाएं हां साइं और इसलिए आज से हम सब और हम सब ही क्यों ये सारी दुनिया आपको साइ नहीं बलकि साइ बाबा कहेगी आप हमारे पिता इश्वर मित सब कुछ है आप हमारे साही बाबा साही बाबा साही बाबा साही बाबा साही बाबा साही बाबा की साही बाबा की साही बाबा की जे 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 अल्ला मालिक चरन तुम्हारे काशी मेरी शरन तुम्हारी काबा चरन तुम्हारे काशी मेरी शरन तुम्हारी काबा जनन मरन के पार करादो मेरे साई बाबा मेरे साई बाबा नित्य तिलंजन साई ना भौदुख भंजन साई ना भूज तिरंगन साई ना भ्यापे करकर साई रा ओूसे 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 beneath माया की ये रात घनेरी अंधिया राच जबुँँ तुम बिन कोई राह दिखे ना मिले न कोई ही चोग आज ख़गा उतर में तुम्हारे दावन मेरी दोड़ बाबा तुम ही सूरत मेरे दुंगर कर दोड़ अंतर मन में भर दे उजाला ऐसी तुम्हारी लावाद अब नित्रा से मुझ को जगा दो मेरे साई बाबा मेरे साई बाबा है अपिपा मन साई ना उस्वर्टा जा मन साई ना गाओ जिस दिन साई ना बोलो हर खर साई ना वाल जार तुम्हारी तुम्हारी जा ना बोलो हर जाएव मुझ को जाएव तन्मन हर गड़ पे है तुम्हारा काईनरे अक्तार गिनने जाओं गिन ना बाओं अनकिन है उत्तार परे समझ के लूप तुम्हारा चाच धर्म के पार परमुक्ता कराचर के हो दीनों के आधार सारा जगत परिवार तुम्हारा तीनों लोग है सुबार छाओं मैं अपनी मुझे बना दो मेरे साई बाबा मेरे साई बाबा दुर्वर मेरे सदा रहे बन तेरे भावे दुआ दरस रहा हूँ दरस दिखा दो मेरे साई बाबा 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 साई साई मेरे साई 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 झाल झाल